ओम शांती, मीठे बच्चे, आज की मूरली, 26 नवंबर 2023 दिन रविवार की प्राता मूरली, रिवाईज 31 दिसंबर 1996 मधुबन, नए वर्ष में अनुगवी मूर्थ बन सबको अनुगवी बनाओ, शांती वन डायमंड जुबली हॉल के उदगाटन अफसर पर, आज नजर से निहाल करने वाले बाप दादा, आप सभी अतीस नहीं, सहयोगी, स्नेह में लवलीन बच्चों को देख रहे हैं हर एक बच्चे के मस्तक में, दिल में स्नेह का सबूत दिखाई दे रहा है हॉल में पीछे वाले भाई बहिनों से, आप सोचेंगे कि हम पीछे वाले तो दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन बाप दादा के नैनों में ऐसी अनोखी कीवी है जिससे दूर की चीज भी सामने दिखाई दे रही है चाहे कहा भी कोने में बैठे हो लेकिन बाप के सामने हो अभी तो फिर भी आराम से बैठे तो हो ना तालिया बजाई, आज बहुत उमंगोचसा और खुशी है ना तो तालियों से दिखा रहे हैं लेकिन बाप दादा आपके दिल की खुशी को जानते हैं बाप दादा देख रहे हैं कि हर एक बच्चे को सहयोग का सबूत देने में बहुत खुशी होती है इसलिए हजारों भुजाएं दिखाई हैं तो भुजाएं सहयोग की निशानी हैं बाप दादा जानते हैं एक एक बच्चे ने चारों और चाहे देश में, चाहे विदेश में सभी ने चाहे धन से, चाहे मन से, चाहे तन से सहयोग अवश्य दिया है और आज आप सबके सहयोग का सबूत आप आराम से बैठ देख भी रहे हो, सुन भी रहे हो अभी ज्यादा ताली नहीं बजा आपके खुशी की मन की तालिया बाप दादा के पास पहुँच गई है देखो आज दो विशेशताएं है एक इस शांतिवन को जो सभी ने उमंगुचसाह से बनाया है उसका बाप दादा के साथ साथ आप बच्चे भी उदघातन कर रही है और आज ड्रामानुसार नया वर्ष भी शुरू होने वाला ही है इसलिए बाप दादा सभी बच्चों को अपनी दोनों बाहों में समाते हुए दोनों बातों की मुबारक दे रही है और जैसे अभी इस समय साकार रूप में बाप के साथ उमम्रुच साह और खुशी में जूम रहे हो ऐसे ही नए वर्ष में सदा सदा अव्यक्त रूप में साथ ही समझना, अनुभव करना, यह साथ का अनुभव बहुत प्यारा है बाप दादा को भी बच्चों के बिना अच्छा नहीं लगता है माइक बंध हो गया, पहला फला अनुभव है ना इसलिए यह भी ड्रामा में खेल समझना, कोई भी बात नीचे उपर नहीं समझना अच्छा है और अच्छा ही रहेगा बहुत अच्छा, बहुत अच्छा करते, आप भी अच्छे बन जाएंगे और ड्रामा की हर सीन भी अच्छी बन जाएगी क्योंकि आपके अच्छे बनने के वाइबरेशन कैसी भी सीन हो निगेटिव को पाजिटिव में बदल देगी इतनी शक्ति आप बच्चों में है, सिर्फ यूज करो शक्तियां बहुत हैं, समय पर यूज करके देखो तो बहुत अच्छे-अच्छे अनुभव करेंगे यह नया हॉल और नया वर्ष तो इसमें क्या करेंगे? नये वर्ष में कुछ नवीनता करेंगे ना तो यह वर्ष अनुभवी मूर्थ बन औरों को भी अनुभव कराने का वर्ष है समझा क्या करना है? अनुभव करना है वानी द्वारा वर्णन तो करते ही हो लेकिन हर बच्चे को हर शक्ति का, हर गुन का अनुभव करना है अनुभवी मूर्थ हो ना अनुभवी मूर्थो या वानी मूर्थो अनुभवी हो भी लेकिन इस वर्ष में कोई भी ऐसा बच्चा नहीं कहे कि मुझे इन बातों का तो अनुभव है लेकिन इस बात का अनुभव बहुत कम है ऐसा कोई बच्चा न रहे क्योंकि ज्यान का अर्थी है सिर्फ समझना नहीं लेकिन अनुभव करना और जब तक अनुभव नहीं किया है तो औरों को भी अनुभवी नहीं बना सकते अगर वानी तक है, अनुभव तक नहीं है, तो जिन आत्माओं की सेवा के निमित बनते हो, वह भी वानी द्वारा बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, कमाल है, यहां तक आते हैं अनुभवी हो जाएं, वह कोटों में कोई, कोई में भी कोई हैं, और प्रत्यक्षता का आधार अनुभव है अनुभव वाली आत्माएं कभी भी वायुमंडल वासन के रंग में नहीं आ सकती हैं सिर्फ वानी के प्रभाव वाले कभी नाचेंगे और कभी सोच में पढ़ जाएंगे अनुभव अर्थात पक्का फाउंडेशन आधा अनुभव है, तो आधा फाउंडेशन पक्का है, उसकी निशानी है, वह छोटी बड़ी बातों में हिलेगा अचल नहीं होगा क्योंकि आने वाली बातें वा समस्याएं प्रबल हो जाती हैं इसलिए अधूरे फाउंडेशन वाले लडखडाते हैं, गिरते नहीं हैं, लेकिन लडखडाते हैं, तो पहले इस वर्ष में अपने अनुभवी मूर्थ के फाउंडेशन को पक्का करो कई बच्चे आज बहुत फास्ट चलते हैं और कल थोड़ा सा चेहरा बदला हुआ होता है, कारण अनुभव का फाउंडेशन पक्का नहीं है अनुभव वाली आत्माएं कितनी भी बड़ी समस्या को ऐसे हल करेंगी जैसे कुछ हुआ ही नहीं आया और अपना पार्ट बजाया, लेकिन साक्षी होकर, न्यारे और प्यारे होकर खेल समान देखेंगे बात नहीं खेल, मनोरंजन, मनोरंजन अच्छा लगता है न तो कोई भी बात हो, आपके लिए बड़ी बात तब लगती है, जब फाउंडेशन जरा भी कच्चा है चाहे 75 परसेंट पक्का है, चाहे 90 परसेंट पक्का है, तो भी हिलने का चांस संभव है बाप दादा को बच्चों की मेहंत अर्थात युद्ध करना अच्छा नहीं लगता मेहंत क्यों? युद्ध क्यों? क्या योगी के बजाए योध्ये बनने वाले हो या योगी आत्माएं हो? युद्ध करने वाले संसकार चंद्रवंश में ले जाएंगे और योगी तु आत्मा के संसकार सूर्यवंश में ले जाएंगे तो क्या बनना है सूर्यवंशी या चंद्रवंशी बनना है? सूर्यवंशी बनना है तो युद्ध खत्म इस वर्ष में युद्ध खत्म हुई इसमें हा नहीं कहते हो कहने से कहते हो बाप दादा तो न देखते हुए भी बच्चों की रिजिट देख लेते हैं हर समय की रिजिट नैनों के सामने नहीं लेकिन दिल में आही जाती है यहां साकार वतन में जब आप थोड़ा थोड़ा या बहुत हिलते हो तो बाप को वहां वतन में अनुभव होता है कि कोई हिल रहा है इसलिए जैसे शांतिवन की खुशी है हौल की खुशी है ऐसे बाप दादा और इतने बड़े संगठन के बीच यह वायदा करो कि इस वर्ष में हलचल से परेहो अचलडोल बनना ही है बनेंगे नहीं बनना ही है ऐसे है ऐसे जो समझते हैं बनना ही है सोचेंगे, करेंगे, देखेंगे, यह नहीं वहां हाथ उठा अच्छा मुबारक हो और जिन्होंने किसी भी कारण से नहीं उठाया ऐसे नहीं हो सकता की नहीं बनेंगे लेकिन कोई कारण से नहीं उठाया हो तो वह उठा शर्म आता है उठाने में तो सोचो जब हाथ उठाने में शर्म आता है तो करने के टाइम भी शर्म करना सोचना की यह शर्म करने की बात है तो नहीं होगी पक्के हो जाएंगे क्योंकि कई बच्चे भार-बार पूझते हैं चाहे निमित बच्चों से या रुह रिहान में बाप दादा से एक ही क्वेश्चन करते हैं बाबा विनाश की डेट बता दो सभी का क्वेश्चन है ना अच्छा बाप दादा कहते हैं देट बता देते हैं चलो 2000 में पूरा होगा तो क्या करेंगे यह कोई डेट नहीं दे रहे हैं misunderstand नहीं करना बाप दादा पूछ रहे हैं कि समझो 2000 तक आपको बताते हैं तो क्या करेंगे अलबेले बनेगे या तीवर पुरुशार्थी बनेगे तीवर पुरुशार्थी बनेगे और बाप दादा कहते हैं कि इस वर्ष में हलचल होगी तो फिर क्या करेंगे और तीवर पुरुशार्थ कर लेंगे या थोड़ा थोड़ा डेट कॉनसेस हो जाएंगे गिंती करते रहेंगे कि इतना समय पूरा हुआ, एक मास पूरा हुआ, एक वर्ष पूरा हुआ, बाकी इतने मास हैं तो date conscious बनेंगे या soul conscious बनेंगे? क्या करेंगे? अलबेले नहीं बनेंगे यह तो नहीं सोचेंगे कि अभी तो चार वर्ष पड़े हैं क्या हुआ, लास्ट वर्ष में कर लेंगे, ऐसे अलबेले नहीं बनेंगे या थोड़ा-थोड़ा बन जाएंगे आप नहीं भी बनेंगे तो माया सुन रही है वह ऐसी बातें आपके आगे लाएगी जो अलबेलापन आलस्य बीच-बीच में आएगा, फिर क्या करेंगे? इसलिए बाप दादा ने पहले भी सुनाया है कि डेट कॉनसेस नहीं बनो लेकिन हर समय अंतिम घड़ी है इतना हर घड़ी में एवर रिडी रहो अच्छा मानो बाप दादा कहते हैं, दो हजार के बाद होगा, चलो आपने मान लिया, रियल नहीं है, लेकिन मान लिया तो आप दो हजार में संपूर्ण बनेंगे और दूसरों को कब बनाएंगे? सत्युग में बनाएंगे क्या? बनाने वाले थोड़े हैं और बनने वाले बहुत हैं, उन्हों के लिए भी समय चाहिए या नहीं? अगली सीजन में भी पूछा था कि कम से कम सत्युग आदी के नौ लाख बने हैं, नहीं बने हैं तो विनाश कैसे हो? किस पर राज्य करेंगे? पुरानी आत्माओं के उपर राज्य करेंगे? नई आत्माएं तो तयार हुई नहीं और विनाश हो जाएं तो क्या करेंगे? इसलिए बाप दादा ने यह काम अपने बच्चे जो जोतिशी हैं ना उन्हों के उपर ही रखा है जो जोतिशी कर सकते हैं वह बाप क्यों करेगा? फिर भी बाप के बच्चे हैं उन्हों को कमाने दो उन्हों की कमाई का साधन यही है अगर किसको बहुत जल्दी हो तो उन बच्चों से पूछो बाप नहीं बताएगा समझा इस वर्ष क्या करना है? अनुगवी मूर्थ कई बच्चे रुहरिहान में बहुत ही मीठी मीठी रुहरिहान करते कहते हैं क्या करें बाबा? इतना तो हो गया है, बाकी इतना आप कर लो राज्य हम करेंगे लेकिन सम्पूर्ण आप बना दो ऐसे होगा बाप मददगार जरूर है और अन्त तक रहेंगे यह गैरंटी है लेकिन किसके मददगार? जो पहले हिम्मत का पाव आगे करते हैं फिर बाप मदद का दूसरा पाव उठाने में सम्पूर्ण मदद करते हैं हिम्मत का पाव उठाओ नहीं और सिर्फ कहो बाबा आप कर लो बाबा आप कर लो तो बाप दादा भी कहेगा देखेंगे पहले पाव तो रखो एक पाव भी नहीं रखेंगे तो कैसे होगा? इसलिए इस वर्ष में हर समय यह चेक करो की हिम्मत के पाव मजबूत हैं बाप को कहने के पहले यह चेक करो हिम्मत का पाव बढ़ाया और मदद नहीं मिले यह असंभव है सिर्फ थोड़ा सा हिम्मत का पाव बढ़ाओ, इसीलिए गाया हुआ है पहला शब्द क्या आता है? हिम्मते बच्चे मद्दे बाप, इसको उल्टा नहीं करो, मद्दे बाप और फिर हिम्मत बच्चों की बाप तो मुस्कराते रहते हैं, वाँ मेरे लाडले बच्चे वाँ निश्चय से हिम्मत का पाव जरा भी आगे करेंगे, तो बाप पदमगुना मदद के लिए हर एक बच्चे के लिए हर समय तयार है अच्छा नए वर्ष में और क्या करेंगे? अभी तक सेवा की एक बात रही हुई है, कौन सी? गीता का भगवान तो हो जाएगा, लेकिन बाप दादा ने अगले वर्ष हर जोन को कहा था किस नहीं, सहियोगी, संपर्क वाले तो बहुत बने हैं और बनेंगे लेकिन अभी वारिस निकालो वारिस कम निकालते हैं, क्योंकि बाप दादा हर सेवा केंदर की रोज की रिजिट देखते हैं तो चारों और की रिजिट में वारिस कम हैं इसने ही सहियोगी अच्छे हैं, लेकिन उन्हों को आगे बढ़ाओ या कोई भी नयों को लास्ट वालों को फास्ट करके वारिस क्वालिटी बाप के सामने लाग कोई-कोई निकलते हैं, लेकिन गिंती करने वाले हैं जब चाहते हो की 2000 तक परिवर्तन हो, चाहते तो सभी ऐसे ही हो तो वारिस कितने बनाए हैं सत्युग की प्रजा भी रॉयल चाहिए वह कम है प्रजा बनी है, यह जो अभी अनेक प्रकार की कॉन्फरेंस की है वा बाहर की स्टेज पर जो भी प्रोग्राम्स मिले हैं इस वर्ष में प्रभाव और प्रजा यह रिजट अच्छी है लेकिन बाप दादा क्या चाहते हैं? अभी वारिस क्वालिटी तयार करो यहां वारिस तयार करेंगे, तब एडवान्स पार्टी भी प्रत्यक्ष होगी और बाप के नाम का प्रत्यक्षता का नगाडा चारों और बजेगा अभी तक की रिजट में कहते हैं कि यह भी अच्छा काम कर रहे हैं या कोई-कोई कहते हैं कि यही कर सकते हैं लेकिन परम आत्मा की तरफ अटेंशन जाए, परम आत्मा का यह कार्य चर रहा है, वह अभी इनकाग्नीटो गुप्त है. बच्चे अपनी शक्ती से स्नेह से बाप को प्रत्यक्ष करने का अच्छा पुरुशार्थ कर रहे हैं, लेकिन अभी जब तक स्नही है, सहयोगी है, तब तक बाप की प्रत्यक्षता मैदान पर नहीं आई है. अच्छा है, यहां तक हुआ है, लेकिन सबके मुख से यहां निकले की बस अभी समया गया, बाप आ गया, तब विनाश भी आएगा. तो बाप कहते हैं कि बाप से नहीं पूछो की विनाश कब होगा? बाप आप से पूछते हैं कि आप कब तयार होगे? पर्दा खोलें, तयार हो की पर्दा खुलेगा और तयार होते रहेंगे? कम से कम 16,108 पक्के-पक्के रत्न तो प्रत्यक्ष करो, माला तो बनाओ. बाप भी देखे तयार हैं? इतनी मार्जिन है, ज्यादा नहीं कह रहे हैं. 9,00, नहीं कह रहे हैं. 16,108 की माला बना. तो इस वर्ष बनाना, देखेंगे कि 16,108 की निर्विगन अचल माला तयार है या अभी थोड़ा-थोड़ा लड़कडाते हैं? थोड़ा-थोड़ा खेल दिखाते हैं? पांडव क्या समझते हो? बोलो तयार हो? दादियां तो बोलती हैं, हाँ. सभी शक्तियों की हाँ है. 16,108 तयार है. अच्छा 18 तारीख को माला बना कर देना. हाथ उठवाएंगे तो आधी सभा कहेगी 16,000 में हैं. जो समझते हैं कि हम 16,000 में हैं, वो दादियों को अपनी चिटकी लिख कर देना कि मैं 16,000 में हूँ या 108 में. फिर दादिया पास करेंगी. ऐसे नहीं समझना की चिटकी दे दी है. पहले यह पास करेंगी, फिर बापदादा पास करेंगे, फिर फाइनल रिजिट बताएंगे. अच्छा. चारों ओर के सर्व उमंग उत्साह से आगे बढ़ने वाले, सदा इकोनामी के अवतार बन समय, संकल्प, वानी और कर्म को बचत के खाते में जमा करने वाले, साकार वा आकार रूप में नया वर्ष मनाने वाले सिकीलधे बच्चे, बापदादा देख रहे हैं कि चारों ओ और के बच्चे, साकार में नहीं, तो आकार रूप में मधुबन में ही हैं और आकार रूप में मना रहे हैं। तो सभी को बापदादा नए वर्ष की, शांतिवन के स्थापना की मुबारक और याद प्यार दे रहे हैं। सभी संतुष्ट मनियों को नमस्ते। वर्दान अपने आदी अनादी स्वरूप की स्मृती द्वारा सर्व बंधनों को समाप्त करने वाले बंधन मुक्त स्वतंत्र भव। आत्मा का आदी अनादी स्वरूप स्वतंत्र है। मालिक है, यह तो पीछे परतंत्र बनी है, इसलिए अपने आदी और अनादी स्वरूप को स्मृती में रख बंधन मुक्त बनो. मन का भी बंधन न हो, अगर मन का भी बंधन होगा, तो वह बंधन और बंधनों को ले आएगा. बंधन मुक्त अर्थात राजा, स्वराज्य अधिकारी, ऐसे बंधन मुक्त स्वतंत्र आत्माएं ही पास विद आनर बनेंगी अर्थात फर्स्ट डिवीजन में आएंगी. स्लोगन मास्टर दुख्ध हर्ता बंधुख्ध को भी रुहानी सुख में परिवर्तन करना ही सच्ची सेवा है.